NIOS से जो dled किए हुए थे अभ्यर्थी, उनका कोर्स दो मही दो साल का था, उसे अठारह महीने का कर दिया गया और अब सुप्रीम कोर्ट ने उनके खिलाफ फैसला दे दिया। अभ्यर्थी ब्रिज कोर्स कराने की मांग लगातार चार महीने से कर रहे हैं, लेकिन अभी तक उनका ना कोर्स को मान्यता दी गई है, ना ब्रिज कोर्स कराया जा रहा है। उनका भविष्य चौदह लाख अभ्यर्थियों का भविष्य खतरे में है। इसका नुकसान भी आप लोग को देखने को मिल सकता है।
देखिए, तेजस्वी जी ने क्या किया, ये तो सिर्फ सरकार में रह के कई विभागों के मंत्री बन करके उसमें अपना उल्लू सीधा कर रहे थे। लीजिए 2005 के बाद से लेके अभी तक तो आपको यही मिलेगा कि रोजगार मतलब सिर्फ और सिर्फ नीतीश कुमार।
अठारह साल में सात लाख नौकरियां उन्होंने दी।
बिल्कुल। और आपको एक और बात मैं बता दूं कि 2005 से पहले अगर तेजस्वी जी उप मुख्यमंत्री थे सरकार में, उप मुख्यमंत्री का क्या दायित्व होता है, क्या पावर होता है?
क्या ये बहुत ज्यादा?
एक मंत्री के बराबर उप मुख्यमंत्री का पावर होता है। भारतीय संविधान में उप मुख्यमंत्री का कोई दर्जा नहीं है, इस पर कोई चर्चा भी नहीं है।
नमस्कार, मैं मनीष और आप देख रहे हैं Media Darshan. नीतीश कुमार एनडीए में शामिल हो गए, लेकिन चिराग पासवान अब खासे नाराज दिख रहे हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का हनुमान कहे जाने वाले चिराग पासवान अब उन्हीं के कार्यक्रम में नहीं पहुंच रहे हैं। अमित शाह उन्हें मनाने में लगे हैं, तो उपेंद्र कुशवाहा को मनाने में संजय जायसवाल लगे हुए हैं, संतोष सुमन को मनाने में नित्यानंद राय लगे हुए हैं। इसी मुद्दे पे बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं जेडीयू के प्रदेश प्रवक्ता हिमराज राम जी। हिमराज जी, नीतीश कुमार के आने से एनडीए में सीटों का समीकरण जो है गड़बड़ा गया। नरेंद्र मोदी के जो हनुमान कहे जाने वाले चिराग पासवान तो खासे नाराज दिख रहे हैं, क्या कहेंगे?
नीतीश कुमार एनडीए में नया नहीं है। जनता दल यू और भारतीय जनता पार्टी का हमेशा से गठबंधन रहा है, जो एनडीए गठबंधन के नाम से जाना जाता था। और पिछला चुनाव 2019 में जो लोकसभा का चुनाव हुआ, उस समय भी भारतीय जनता पार्टी और जनता दल यूनाइटेड यानी यूं कहिए कि एनडीए साथ में चुनाव लड़े थे लोग। और ये सीटों के तालमेल में कहीं कोई पेंच नहीं है, किसी तरह का कोई मनभेद मतभेद नहीं है। एनडीए में सब कुछ साफ सुथरा काम होता है और साफ सुथरा तरीकों से ये भी आपके सामने आ जाएगा बहुत जल्द ही। इसका भी खुलासा हो जाएगा कि कौन कितने सीटों पर कहां कहां लड़े और किसी को नाराजगी नहीं है। और आपस में एक दूसरे को मिलना, बात करना, ये तो लाजमी है। एक गठबंधन के लोग हैं और एक दूसरे से हम मिलेंगे जुलेंगे नहीं, बात नहीं करेंगे तो ये कैसी दोस्ती। तो इसको लेकर के कोई अलग से अर्थ लगाना कहीं से उचित नहीं है।
अब नरेंद्र मोदी पाँच सालों में बहुत कम बार बिहार आए, लेकिन पाँच दिनों के भीतर में दो बार बिहार पहुँच गए। बिहार प्रेम दिखा रहे हैं वो, यहाँ तक कि सभी सांसद लोग भी जो है उनके साथ मौजूद हैं, लेकिन चिराग पासवान दूरी बनाए हुए हैं, उपेंद्र कुशवाहा दूरी बनाए हुए हैं उनके कार्यक्रम से। तो ये तो साफ जाहिर हो रहा है कि नाराज दिख रहे हैं। क्या ये प्रेशर Politics है क्या?
कहीं कोई प्रेशर Politics नहीं है। जो भी बातें हैं, जो एनडीए के शीर्षक लीडर हैं, सब लोगों ने बैठकर आपस में सब इस पर मंत्रणा कर चुके हैं, बातचीत बातचीत हो चुकी है। बस समय का इंतजार कीजिए, ये सारी चीज़ें साफ हो जाएगी और दिखाई पड़ जाएगी।
महागठबंधन या यूं कहें कि एनडीए गठ, इंडिया गठबंधन का जो बात है वो रोजगार को मुद्दा बना रहे हैं। एनडीए का क्या मुद्दा होगा? क्योंकि अगर रोजगार की बात की जाए तो नरेंद्र मोदी ने दो करोड़ रोजगार देने की बात की थी प्रत्येक वर्ष, वो हवा हवाई ही हो गया। दूसरी बात, बिहार सरकार जो रोजगार देने की बात कह रही थी, नौकरी देने की बात कहती है, लेकिन तेजस्वी यादव का दावा है कि हमने नौकरियां दी है, हमने रोजगार दिया है, तो दिया आखिर किसने?
देखिए, अब तेजस्वी जी क्या जाके बोल रहे हैं, राज्य की जनता इतना नादान नहीं है। ये तेजस्वी जी क्या थे सत्रह महीने में जो इन्होंने करके दिखा दिया। अगर तेजस्वी जी उप मुख्यमंत्री थे सरकार में, उप मुख्यमंत्री का क्या दायित्व होता है, क्या पावर होता है? एक मंत्री के बराबर उप मुख्यमंत्री का पावर होता है। भारतीय संविधान में उप मुख्यमंत्री का कोई दर्जा नहीं है, इस पर कोई चर्चा भी नहीं है। लेकिन एक मंत्री के स्तर का पद है उनका, और मंत्रिमंडल का प्रमुख माननीय मुख्यमंत्री होते हैं। कोई भी सरकार का काम, कोई भी निर्णय मंत्रिमंडल से गुजरता है, और मंत्रिमंडल का जब प्रमुख माननीय मुख्यमंत्री हैं तो मुख्यमंत्री जो इसमें पहल किए, जो काम किए, उसका रिजल्ट मिला। तेजस्वी जी ने क्या किया? ये तो सिर्फ सरकार में रह के कई विभागों के मंत्री बन करके उसमें अपना उल्लू सीधा कर रहे थे, रोटी सेक रहे थे, गड़बड़ी फैला रहे थे। आपने देखा ना कि किस तरह से ग्यारह सौ टेंडर को रद्द किया गया, जांच हुई, गड़बड़ियां पाई गई, तब जाके उस टेंडर को रद्द किया गया है। तो ये लोगों की मंशा है कि कोई भी काम होता है इसको सरकारी खजाने से ये लोग लूटने की कोशिश करते हैं।
तो आप नौकरी देने की बात कर रहे हैं।
और नौकरी की जो बात है, नीतीश कुमार जी जब से बिहार में सत्ता में आए उस समय से पूरे इतिहास को आप देख लीजिए, 2005 के बाद से लेके अभी तक तो आपको यही मिलेगा कि रोजगार मतलब सिर्फ और सिर्फ नीतीश कुमार।
18 साल में सात लाख नौकरियाँ उन्होंने दी।
बिल्कुल। और आपको एक और बात मैं बता दूँ कि 2005 से पहले, पहले सुन लीजिए, 2005 से पहले जो स्थिति थी बिहार में, जो रोजगार की हालत थी, रोजगार के नाम पर जीरो बट्टा सन्नाटा था, युवकों में भारी भटकाव था।
क्या ये बहुत ज़्यादा है?
नीतीश कुमार आए तो सारे युवकों को रोजगार से जोड़ा और मानदेय ही सही भिन्न भिन्न विभागों में लोगों को इंगेज किया। लोग इधर उधर जाने के बहाने बजाय, बहकने के बजाय लोग सरकार और समाज के सेवा में लगे, वो सरकार के और राज्य के विकास में लगे, सबको रोजगार मिला। और आज तो बड़ी भारी पैमाने पर लोगों को नौकरियां जो दी जा रही है, ये नीतीश कुमार जी का सात निश्चय पार्ट टू का ही देन है। सात निश्चय पार्ट टू में दस लाख लोगों को सरकारी नौकरी और दस लाख लोगों को रोजगार देने की बात कही गई है। तो इसमें तेजस्वी जी कहाँ से आ गए? दरअसल तेजस्वी जी जो अभी विधानसभा का सत्र चल रहा था, कितना महत्वपूर्ण सत्र था, उसको छोड़ करके वो जनता के द्वारा चुने गए विधायक थे, इनको उस सदन में खड़ा होकर के जनता के सवालों को उठाना चाहिए था। वो सवाल उठाने के बजाय ये सदन छोड़कर फरार हो गए और जनता के बीच में जनता को गुमराह करने के लिए निकल गए।
आखिरी सवाल मेरा, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आप लोग के लिए अच्छे एक नेतृत्व करता हैं। दो करोड़ रोजगार की बात की थी, वो भी चलिए छोड़ दीजिए, लेकिन अब NIOS से जो dled किए हुए थे अभ्यर्थी, उनका कोर्स दो मही दो साल का था, उसे अठारह महीने का कर दिया गया और अब सुप्रीम कोर्ट ने उनके खिलाफ फैसला दे दिया। अभ्यर्थी ब्रिज कोर्स कराने की मांग लगातार चार महीने से कर रहे हैं, लेकिन अभी तक उनका न कोर्स को मान्यता दी गई है, न ब्रिज कोर्स कराया जा रहा है। उनका भविष्य, चौदह लाख अभ्यर्थियों का भविष्य खतरे में है। इसका नुकसान भी आप लोग को देखने को मिल सकता है।
देखिए, चाहे किसी भी पार्टी की सरकार हो, कोई भी मुख्यमंत्री हो, प्रधानमंत्री हो, जो संविधान सम्मत बातें हैं, कानून संबद्ध बातें हैं, वही होता है। भले उसमें तोड़ मरोड़ करके नियमों का जो है उसमें कुछ फायदा उठा करके लोग इधर उधर करने की कोशिश करते हों, इसमें हम इनकार नहीं कर सकते, लेकिन कानून से अलग हट करके अगर कोई काम होगा तो पचेगा नहीं। जो भारत का जो संवैधानिक व्यवस्था है, जो इस देश में जो सिस्टम बनाए गए हैं, कार्यपालिका से लेकर न्यायपालिका, विधायिका, ये सारे चीज़ों से गुजरना पड़ता है और कानून से अलग की कोई बात होगी उसे बर्दाश्त नहीं किया जाएगा, वो होगा नहीं। और जो कानून सम्मत बातें होगी वही होगी।